आज बना रहे हैं हम कच्ची मूंगफली का पुलाव। एक कटोरी चावल, एक कटोरी मूंगफली, चावल को हमने वॉश कर लिया है। लस, हल्दी, धनिया, नमक, हल्दी, मिर्ची। लहसुन को हमने कूट लिया है। अब ये गरम मसाला है, इसको हमने अलग रख दिया आधा चम्मच, इसको बाद में लेंगे। लहसुन में कुटा हुआ, एक दही में कुटा हुआ लहसुन डाल दिया। और अब इसमें नमक एक चम्मच, आधा चम्मच मिर्ची, आधा चम्मच से भी कम हल्दी, आधा चम्मच धनिया, इन सबको दही में मिक्स मिक्स कर लिया है। उधर चलते हैं, कुकर में हमने रखा है दो कड़छी तेल। इस प्लेट को रख देते हैं हम साइड में। और ये है कुछ खड़े मसाले, दालचीनी, लौंग, काली मिर्ची, ये काली मिर्ची, पाँच सात काली मिर्ची और थोड़ा सा जीरा। ये चटकने लगे, उसके बाद हम डालेंगे इसमें दो कटे हुए प्याज। ये डाल दिए हमने प्याज। प्याज को हल्का भूरा होने तक भूनेंगे। प्याज भुन गया, भुन रहा है। ये है लहसुन का ये गोल मसाला जो हमने घोल के रखा था, ये प्याज भुन जाएँगे, उसके बाद ये घोला हुआ मसाला, दही में घोला हुआ मसाला डालेंगे ये, और इसको बराबर चलाते रहेंगे, नहीं तो दही फट जाती है। डाल के हम बराबर इसको चलाते रहेंगे मसाला और तेल अलग होने तक। अब ये हो गया लस मसाला और तेल अलग। अब इसमें डालेंगे हम कच्ची मूंगफली। ये डाल दी हमने मूंगफली। अब इसको एक मिनट तक मसाले के साथ भून लेंगे। उसके बाद डालेंगे इसमें हम धुले हुए चावल। एक कटोरी चावल में दो कटोरी पानी की आवश्यकता होती है। एक कटोरी पानी मैंने पहले डाल दिया था, एक कटोरी पानी इसके साथ और डाल रही हूँ मैं। और कर देंगे कुकर को बंद। और ये गरम मस, कुकर को बंद करने से पहले इसमें मैंने थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया है। कई लोग बाद में भी डालते हैं, पर मैं पहले डालती हूँ, खुशबू अच्छी आती है पुलाव में। ये कर दिया कुकर को हमने बंद। ये बन गया मूंगफली का, दो सीटी आने के बाद ये बन गया मूंगफली का पुलाव। खाइए और।